हेलो स्टूडेंट, मैं गुड्डू सर आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज देखिए मैं आपको ये टॉपिक लेकर आया हूं, कौन सा, lines and angle. ठीक है, देखिए स्टूडेंट ये टॉपिक जो है बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है अगर आप class-9 के स्टूडेंट हैं। और देखिए ज़्यादातर बच्चे इसमें क्या होते हैं, गड़बड़ा भी जाते हैं, लगाने में जो है गड़बड़ कर देते हैं। क्यों गड़बड़ कर देते हैं? क्योंकि इसको रटना नहीं है, इसको टेक्निकल ढंग से अगर आप लगाओगे तो बिल्कुल आप नहीं परेशान होंगे। चलिए करता हूँ, और देखिए आप बिल्कुल भी ध्यान न दीजिए वीडियो पर, केवल आप वीडियो इसे देखते रहिए। 100% अगर आपके समझ में ना आ जाए तो बेकार है, 101% आपके समझ में आएगा, ये मेरी आपसे दावा है। तो चलिए अब लगाते हैं तो समझ में ज़्यादा आएगा। देखिए ज़्यादातर कई बच्चे हमसे कहे भी सर आप कक्षा 12 के 11 के और उसके बाद बीएससी के वीडियो आप भ-, लगातार बनाते चले जा रहे हो, अरे कम से कम गुरुजी हमारा भी ख्याल करिए, हमारा भी एक आध क्वेश्चन बना दीजिए। तो उन्हीं के कहने पर ये क्वेश्चन जो है उन्हीं को जो है जो आप लोग मांगे हो, आप लोगों के लिए ही ये बना हुआ है। आप इसको अच्छे से देखिए, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास ज़रूर भेजिए। लेकिन ये कब करिएगा, जब आपको अच्छे समझ में आ जाए, और 100% आपको समझ में आ जाएगा, ये मेरी आपसे गारंटी है, दावा है ये चीज़। तो देखिए कैसे आप लगाओगे, पहले इसको हम समझते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर लिखा है, in the adjoining figure ray Q R perpendicular to the line P Q, आगे क्या लिखा, क्यू एस, देखिए ओ एस लिखा है, is another ray standing on line P Q, prove that angle R O S equal to one upon two angle Q O S minus P O S, इसके बराबर आपको दिखाना है। देखिए सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर क्या है कि अगर इस तरह का भी क्वेश्चन मिलता है, अच्छा एक चीज़ आप यहाँ पर थोड़ा सा हम लिख देते हैं, सोल्यूशन करते हैं यहाँ पर और समझने का प्रयत्न करते हैं कि यहाँ पर हो, होगा क्या। यस ओ एल और इसके ऊपर लगा दिया एन, हो गया सोल्यूशन। ये है शॉर्टकट, ठीक है। तो इसमें बिल्कुल आप परेशान नहीं होइए। देखिए जो कह रहा है उसको लिखिए पहले, क्या कह रहा है इसमें, कह रहा है ओ आर जो है वो लाइन पी क्यू पे परपेंडिकुलर लिखा है, लिखा है ना इसमें, देखो O R is perpendicular to the line P Q. O R कौन है भाई, ये ओ आर, ये परपेंडिकुलर है इस पे, तो बच्चा ये एंगल क्या होगा, 90 डिग्री होगा। और बच्चा इधर वाला भी एंगल क्या होगा, ये भी 90। अर्थात जो तुम्हारा क्या है यहाँ पर गिवन में लिख दीजिए, आपका जो है गिवन क्या हुआ, एंगल आर ओ क्यू, बात समझिएगा, आर ओ क्यू इसकी वैल्यू 90 है। बच्चा अगर ये 90 हुआ तो इधर वाला भी क्या होगा, ये भी 90 हो जाएगा भाई। क्या इसका नाम है इधर वाले का? आर ओ पी। क्या नाम होगा इसका? आर ओ पी। ये भी 90 डिग्री है। आप बच्चा आप कहोगे सर जी आपने तो इसका नाम जो है आर ओ पी कहा, हमारी मैडम तो कही है कि इसका नाम है पी ओ आर। तो बच्चा आपको ये एंगल बताना है, ये एंगल ओ पे है, तो चाहे आप चाहो आर ओ पी बोलो और चाहे पी ओ आर बोलो, क्योंकि जिस एंगल का नाम लेना होता है वो एंगल कहाँ होना चाहिए, बीच में होना चाहिए। तो देखिए बीच में दोनों में भी ओ आ रहा है, चाहे इधर से नाम लो तब भी ओ बीच में आ रहा है, इधर से नाम लो तब भी ओ बीच में आ रहा है। तो आपके समझ में इतनी बात आ गई होगी। अब यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, फिर बच्चा यहाँ पर हम लिखेंगे क्या, यहाँ पर लिखेंगे टू प्रूव, टू, टू के बाद यहाँ पर देखो ध्यान दीजिएगा, प्रूव लिखेंगे भाई, प्रूव दैट। क्या प्रूव करने का है आपको, आपको तो ये प्रूव करना है, ध्यान दीजिएगा, आपको क्या प्रूव करना है, आपको ये प्रूव करना है आर ओ एस किसके बराबर है, वन अपान टू, ठीक है, ब्रैकेट में एंगल कौन सा है भैया, क्यू ओ एस है माइनस पी ओ एस है, ये है। देखिए ये क्वेश्चन आप जो है देखोगे, क्योंकि देखिए ये जो सवाल मैं लगा रहा हूं ये न्यू सिलेबस जो अभी आया है, एनसीईआरटी ने दिया है न्यू सिलेबस, उसमें भी ये क्वेश्चन है, ठीक है। और ये क्वेश्चन अब ये समझ के चलो कि ये क्वेश्चन अब लगभग लगभग हर कक्षा नौ के कोई भी स्कूल का है, अध्यापक है, ठीक है, उनको इसको लगभग लगभग वो देंगे ही। कारण क्या है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। तो जो बेहतरीन क्वेश्चन होता है वही पूछा जाता है, फर्जी ऐरा गैरा के चक्कर में ना पड़ो, ठीक है। तो चलिए पढ़ो सब में, लगाओ सब में, लेकिन कुछ चीज़ जो इंपॉर्टेंट है उस पर ज़्यादा फोकस करिए। तो चलिए अब यहाँ पर लगाते हैं और देखते हैं क्या होगा। अब आप कहोगे सर जी आपके पास क्या ऐसी टेक्निक है जो हमको दिमाग नहीं लगाने देगा। अरे बच्चा टेक्निक यही है कि इधर से देखिए दो कोण इधर से पार करो, जैसे यहाँ से पहुँचे, देखिए ये मान लीजिए रायबरेली है, रायबरेली से आप फुर्सतगंज पहुँचे और देखो फुर्सतगंज, फुर्सतगंज से अमेठी पहुँच गए, हाँ। उसी प्रकार इधर से भी, जैसे इधर से दो एंगल पार किए, वैसे इधर से भी आपको क्या करना है, दो एंगल पार करना है। देखो पहला एंगल ये हो गया, दूसरा एंगल ये हो गया, दो एंगल पार हो गया, नहीं हो गया, तो ये चीज़ है। तो इन तरी-, इस तरीके से आपको काम करना है, ठीक। अब आप कहोगे सर इसका नाम क्या है, अरे कुछ भी बोल दो भाई कि जो है त्रिपुरा से जो है यह कुंदनगंज पहुंच गए, ठीक है। अब आगे देखो यहाँ पर कुंदनगंज के आगे लखनऊ पहुंच गए, कुछ भी बोलो, लेकिन आप केवल इतना ध्यान रखो कि आपको दो एंगल पार होना है, ठीक है। तो चलिए पार होते हैं। पहले तो एक काम करते हैं, पहले इसको नहीं लिखता हूँ, पहले जो है एक तरफ से काम करता हूँ ताकि भूलने का कार्य आपके पास ना रहे, ठीक है। तो अब आप देखो कैसे मैं करूँगा, बहुत ही बेहतरीन तरीके से करूँगा। देखिए दो एंगल हमको यहाँ से यहाँ तक जाना है, ठीक है। तो अब एक चीज़ मुझे ज़रा बताओ, यहाँ से यहाँ तक इसका नाम क्या होगा? तो बच्चा इधर देखो, इसको पी को टच कर रहा है और इधर किसको टच कर रहा है, आर को। तो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम हो गया पी ओ आर हो गया, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे बच्चा एंगल पी ओ आर लिख दिया। अब बच्चे इसका देखिए क्या है, पी ओ आर बराबर क्या लिखेंगे? देखो ये पी ओ आर है तो ये सम है कितने एंगल का, एक एंगल और दो एंगल। तो चलो बेटा इस छोटे वाले एंगल का नाम देखा जाए क्या होगा, इसका नाम है पी ओ एस ना, इस छोटे वाले एंगल का ना, तो लिख दो। और फिर प्लस ये वाला एंगल एस ओ आर, तो यहां पर लिखेंगे angle P O S plus S O R. अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों किया? अरे भाई यहां से यहां तक आपका एंगल है ना, मतलब पी ओ आर है ना, तो पी ओ आर में दो एंगल है, कौन कौन से, पी ओ एस और एस ओ आर, मतलब इन दोनों का सम जो है इसका और ये इसका, इसका, इसका सम जो है वो इतना बड़ा है, बड़कवा है, माने दो छोटे का सम ये बड़ा है, मतलब P O S plus S O R equal to क्या है, पी ओ आर है। देखो लिख दिया कि नहीं लिख दिया? और यहां पर देखिए बहुत बेहतरीन बात बता रहा हूं कि नहीं, देखो हमने दो एंगल दो लिया यहां पर। अब यहां पर देखो क्या लिखा है, यहां पर लिखा भी है कि पी ओ आर, देखो पी ओ आर हमने बोला कि चाहे पी ओ आर बोलो और चाहे आर ओ पी बोलो, दोनों का मतलब एक ही होता है। तो इसकी वैल्यू क्या दिया, नब्बे दिया है। तो आप इसकी जगह क्या लिखोगे, नब्बे डिग्री लिख दोगे। और यहाँ पर एंगल क्या लिखा है, P O S plus angle S O R लिखा है। इसको समीकरण एक बना के छोड़ दो, इक्वेशन नंबर वन। बस सिंपल सा काम, आधे से ज़्यादा लग गया, अब थोड़ा सा बचा है बउआ, ठीक है। क्या थोड़ा सा बचा है इसको देखो। अब अब इधर से काम हो गया, अब काम कहाँ से करेंगे, इधर से। जाओ दो एंगल, कुछ भी नहीं याद रखना है भाई, केवल दो एंगल इधर से याद रखना है कि हाँ जाना है, दो एंगल इधर से रखना है। अब चाहो तो चाहे इधर वाला पहले लिख लो और चाहे तो इधर वाला लिख लो, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप इधर से पहले इधर चले जाइए। क्या नाम है भाई, अगेन now. अब हम काम करने चल रहे हैं क्या, आप कहाँ से कहाँ जाएंगे, यहाँ से यहाँ तक, मतलब कहाँ से, इसका नाम क्या होगा, Q ओ एस। क्या एंगल बन गया ये भाई? Q ओ एस। भाई दो एंगल है ना ये सम, ये Q ओ एस क्या है भाई? Q ओ एस ये क्या है? ये दो एंगलों का सम है। कौन कौन से एंगल है भाई? पहला ये एंगल है और दूसरा ये एंगल है। पहला एंगल कौन है भाई? ये वाला। इतने का नाम क्या होगा? इसका नाम होगा Q ओ आर। मतलब क्या नाम होगा इसका? Q ओ आर। फिर कौन है? Q ओ आर यहां से यहां तक है। और फिर अगले का नाम क्या है? ये है आर ओ एस। तो यहां लिख देंगे आर ओ एस। तो बच्चा इन दोनों का जो सम है, छोटे छोटे बउआ का, मतलब ये छोट कौआ ये छोट कौआ, इनको दोनों जोड़ा गया तो ये बड़ा सा एंगल बन गया। कौन सा? Q ओ एस, ये वाला बना कि नहीं। अब हम लोग सोचते हैं कि अब इसका फिगर का काम क्या है, फिगर खत्म हो गया, नो टेंशन, अब इसमें दिमाग नहीं लगाना है। अब हम लोग करेंगे क्या, अब देखते हैं कि हमारे पास क्या दिया हुआ है। देखिए बेटा यहाँ पर लिखा है Q ओ एस लिखा है और Q ओ आर लिखा है यहाँ पर, और बच्चा Q ओ आर की वैल्यू 90 दिया है, तो हम यहाँ पर Q ओ आर की जगह क्या रखेंगे? 90 रख देंगे। टन टना। अब आगे यहाँ पर समझो, यहाँ पर क्या लिखा है बोलो, यहाँ पर लिखा हुआ है आर ओ एस लिखा है। तो भाई देखिए Q ओ आर की वैल्यू यहाँ पर क्या लिखा था? 90 लिखा था। देखो ये लिखा है Q ओ आर 90 लिखा था ना, मैंने लिख दिया, खुश हो, अच्छे से आ गया होगा, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, चलिए कोई बात नहीं है। लेकिन पहला वाला कह रहा है बच्चा अगर 90 आ गया तो 90 की जगह तुमको इसको रखना पड़ेगा, नहीं तो मैं क्या करूंगा मुझे पता नहीं है। पहला वाला क्वेश्चन कह रहा है कि अगर कहीं 90 देखो तो कि बराबर में यह का लिख दियो, तुरंत लिखो भाई, बिना कुछ सोचे समझे। यही कह रहा ना क्वेश्चन नंबर वन। चलो भैया इनकी बात मान लेते हैं और यहाँ 90 आया है, चलो 90 की वैल्यू इसको यहाँ रख देते हैं, नहीं वो गुस्सा मान जाएगा ना वो। तो यहाँ पर क्या करोगे आप, यहाँ पर लिखोगे Q ओ एस लिख दिया और 90 लिखा है तो कह रहा 90 की जगह पे इसको लिखो क्योंकि 90 के बराबर में है ना ये। तो यहाँ पर देखो क्या लिख दिया हमने, पी ओ एस प्लस क्या लिखा है यहाँ पर एस ओ आर, और यहाँ पर भी क्या लिखा है आर ओ एस। अब यहाँ पर देखो कह रहा है भैया हमरे एरिया में कौन रहेगा जो मेरी जाति का है, मतलब आर देखो चाहे एस ओ आर बोलो चाहे आर ओ एस बोलो, ये एक ही उसके है ना, एक ही है चीज। तो यहाँ पर क्या होगा, इनको क्या करेगा, किक मारेगा, कब चल इधर आ, इसको किक मारेंगे इधर आके गिरेगा बेचारा। तो कहाँ गिरेगा, Q ओ एस सही है, इसको एक किक मारेंगे बेचारा इधर आके गिरा, धड़ाक से इधर आ गया बेचारा, इधर अभी तक घूम रहा था, अब इसके पड़ गया, ये भाग के इधर गिर गया ना। अब एक चीज हमारी बात समझो, जरा सा समझो, चाहे आप यहाँ पर क्या बचा, एस ओ आर बचा, बच्चा आप चाहो तो इसे एस ओ आर लिखो, चाहे इसी को आर ओ एस लिखो, दोनों एक ही चीज़ है। क्यों? क्योंकि हमने बताया कि चाहे एस ओ आर लिखो चाहे आर ओ एस लिखो। अब आप कहोगे सर जी ये आर ओ एस एक बार दूसरा वाला तो यहाँ पर था ही, आप कहोगे सर जी आपने R O S O R क्यों नहीं रहने दिया? अरे भाई एक ही लिखा है आर ओ एस, अब कहोगे सर जी इसको क्यों नहीं एस ओ आर बदल लिया, आप इसको भी तो बदल सकते थे, तो इसीलिए नहीं बदला, ठीक है, क्योंकि हमको आर ओ एस में उत्तर लाना है। देखो हमारे ये माँ लिखा हुआ है भैया, हमका वही कम काम करना पड़ता है जो लिखा होता है, उसके विरुद्ध काम करोगे तो गुरुजी जो है ना नंबर वन जीरो कर देते हैं नंबर, इसलिए इसलिए ध्यान देना पड़ेगा कि जो लिखा है आपको वही करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर कह रहा है कि बच्चा आर ओ एस लिखो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसे आर ओ एस बनाना पड़ेगा, नहीं तो आपको हमने बताया ना गुरुजी गुस्सा हो जाएंगे ना। तो अब आप क्या करोगे, देखिए अब ये देखिए इतना तो है ही है यहाँ पर, बच्चा दोनों एक जैसा है, एक जैसा है तो जुड़ जाएगा two angle R O S, और इधर बेचारा कौन लिखा है, इधर लिखा angle Q O S minus angle P O S. अब तो समझ में आ गया होगा भैया ये गुणे में है, इसके इधर आएगा तो कहाँ में हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। चलो भाग में कर देते हैं, भाग में चला गया ना भाई, यहाँ वन तो छिपे था और ये दो बेचारा आया तो इसकी गम से इसी के नीचे चला गया, वन अपॉइंट टू हो गया। अब यहाँ पर देखो क्या हुआ, क्यू ओ एस है और यहाँ पर एंगल पी ओ एस है, और इधर क्या लिखा है आर ओ एस तो यहाँ लिखा हुआ है। और बच्चा प्रूफ क्या करने का, यही प्रूफ करना है। चलो इसको पहले लिख लो ना, तो यहाँ पर क्या लिखोगे, R O S equal to one upon two angle Q O S minus P O S. भाई देखो यही तो है, पहले इसको यहाँ लिख लिया और फिर इधर वाला चीज़ इधर लिख दिया। तो बच्चा देखो माइंड लगाया आपने, हम तो सोच, हमने तो सोचा ही नहीं कि हम क्या कर रहे हैं। बिल्कुल आसान तरीके से ये क्वेश्चन देखो एकदम बढ़िया से लग गया। अगर वीडियो समझ में आ गया हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें कि सर जी हमको समझ में आ गया है, तब जा कर के मैं अगला वीडियो और दूसरा इस पे बनाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इसी पे हम रोकते हैं, समझ में जब आया हो तो बताइएगा, तो हम नेक्स्ट अब बना जो है इसके जो है क्वेश्चंस लगाएंगे, ठीक है। तो अगर फिर से बोलूँ तो आप समझ में आ ही गया होगा, अब ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब न किए हो, वो अगर समझ में आ गया हो तभी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ना समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि सर समझ में नहीं आया, फिर से समझाने का प्रयत्न करूंगा। अध्यापक का काम ही यही है कि एक बार अगर समझ में नहीं आता बच्चों को तो बार-बार समझाने का कार्य है, ठीक है। Thank you.